नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास oppo k10 है या k10 5g कोई भी फ़ोन है ओप्पो का, तो यहाँ पे आप किसी भी एप्लीकेशन को रीसेट कैसे कर सकते हैं। आ, वैसे तो ऐप प्रेफरेंस रीसेट का आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसे रीसेट करने से आपकी सारी की सारी एप्लीकेशंस के प्रेफरेंसेस रीसेट हो जाते हैं, यानी कि सेटिंग्स जो आपने कर रखी है, डिसेबल हो रहा है, इनेबल नहीं हो पा रहा है, इनेबल है तो डिसेबल नहीं हो पा रहा है, इस टाइप का जो भी प्रॉब्लम आता है। तो तो इसके लिए ना जब आप सेटिंग पे जाते हैं तो ऐप्स का ऑप्शन आता है, तो यहाँ पे भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है reset app प्रेफरेंस का। तो यहाँ पे ना जैसे android 12 है और कलर ओएस 12.1 है, तो यहाँ पे reset app प्रेफरेंसेस हटा रखा है, तो इस वजह से आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो एक बार हम सर्च कर लेते हैं, फिर भी आ, नहीं है। तो अभी आपको क्या करना है, पर्टिकुलर सिंगल सिंगल एप्लीकेशन को रीसेट करने के लिए, आ, जैसे कि आपका थीम स्टोर है, तो थीम स्टोर को आप ऐसे करके क्लिक करेंगे, और अगर काम नहीं कर रहा है तो भी आपको यही चीज़ें करनी है। क्लिक करके रखना है, ऐप इन्फो का ऑप्शन है, इस पर क्लिक कर लेंगे, ऐप इन्फो पे इसकी सेटिंग्स ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पे आपको इसका जो स्टोरेज है इसको करना है क्लियर, clear data और clear cache, ये हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पे बैक कर देना है, और इसके बाद एक चीज़ और होती है, अब आप अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेंगे, स्विच ऑफ होके ऑन कर लेंगे, ठीक है। अब आप किसी भी एप्लीकेशन को जिसको आपने रीसेट किया है उसको ओपन करेंगे तो ये नॉर्मली ओपन हो जाएगा, और यहाँ पे जो भी परमिशन मांगेगा ये दोबारा से आपको अलाउ करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये नए तरीके से ओपन हो जाएगा, और जो भी प्रॉब्लम आ रही थी नॉट रिस्पॉन्डिंग की, app not working और क्लोजिंग वगैरह की, वो फिक्स हो जाएगी। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।